dynamic link libraries. ये जो डायनामिक लिंक लाइब्रेरीज़ का जो मैकेनिज़्म है ये बेसिकली फॉल करता है अपॉन जो हमने पहले मेमोरी मैप्ड मैपिंग पढ़ी है। मेमोरी मैप्ड फाइल्स को जो हमने प्रोसेस करने का तरीका पढ़ा, बिल्कुल वही जो मैकेनिज़्म है उसी को बेस यूज़ करते हुए विंडोज़ जो है उसका अपना डायनामिक लिंक लाइब्रेरी का आर्किटेक्चर जो है वो डिज़ाइन किया गया। यानी कि ये जो फाइल्स की मेमोरी मेमोरी मैपिंग है ये विंडोज़ का एक बड़ा ही फंडामेंटल और बेसिक फीचर है, क्योंकि विंडोज़ जो है वो हर फाइल को ट्रीट करती है as a D L L. D L L जो है वो एक बहुत विंडोज़ का मेजर आप समझते हैं कि फ़ीचर हो सकता है, क्योंकि अगर डी एल एल का फ़ीचर ना हो तो इसके अंदर कई ऐसी चीज़ें हैं जो बिल्कुल आउटकास्ट हो जाएंगी। आप आ, कई ऐसे फंक्शंस हैं जो नहीं परफॉर्म कर सकेंगे या कई ऐसे एडवांटेजेस हैं जो आप विंडोज़ के नहीं उठा सकेंगे, जो कि इस डी एल एल के प्लेटफॉर्म की वजह से आपको मिलते हैं। कई ऐसी टेक्नोलॉजीज़ हैं, कई ऐसे ऑफ कोर्स कंपाइलर्स हैं, एप्लीकेशंस हैं जो डी एल एल्स का इस्तेमाल करती हैं। फॉर एग्जांपल विंडोज़ की एक कॉम टेक्नोलॉजी है, कंपोनेंट ऑब्जेक्ट मॉडल टेक्नोलॉजी है। तो ये टेक्नोलॉजी जो है ये बिल्कुल डी एल एल आर्किटेक्चर के ऊपर बेस्ड है। तो आप डी एल एल आर्किटेक्चर को जो है बाईपास करने का या इसको ख़त्म करने का सोच भी नहीं सकते। डी एल एल्स को समझने के लिए थोड़ा सा हमें लिंकिंग का प्रोसेस अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। आपने कंपाइलर्स के ऊपर काम किया होगा प्रीवियसली, कंपाइलर्स के बारे में आपका कॉन्सेप्ट होगा लिंकिंग का। लिंकिंग का बड़ा एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि आप अगर एक प्रोग्राम लिखते हैं उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर आप कुछ कोड लिखते हैं, वो कोड जो होती है वो बाइनरी के अंदर कन्वर्ट होती है, लेकिन उसके अलावा आ, कुछ आप लाइब्रेरी फंक्शंस भी कॉल करते हैं। वो लाइब्रेरी फंक्शन जो होते हैं उसकी कोड आपने नहीं लिखी होती, वो पहले से ही बाइनरी फॉर्म के अंदर उसकी कोड कंपाइलर के पास अवेलेबल है। जिस तरह आपने सी के अंदर प्रोग्राम लिखा है तो सी की आपने जो लाइब्रेरी फंक्शंस यूज़ किए हैं उसकी कोड सी के पास है, वो आपने कभी देखी भी नहीं है और वो बाइनरी फॉर्म के अंदर वो सारी कोड पड़ी हुई है। कंपाइलर क्या करता है, आपका कोड लेता है और जो लाइब्रेरी फंक्शंस लिए हैं उनका कोड लेता है और उनको इकट्ठा कर देता है और एक एक एग्जीक्यूटेबल फाइल बना देता है। जो एग्जीक्यूटेबल फाइल है उसके अंदर आपकी कोड भी है और उसके अंदर सारे लाइब्रेरी फंक्शंस जो हैं उसकी कोड भी है। वो एक मोनोलिथिक कोड बन जाती है जिसके अंदर आपके लाइब्रेरी फंक्शंस भी हैं, आपकी अपनी कोड भी, सारी की सारी कोड एक बड़ी एग्जीक्यूटेबल फाइल के अंदर मौजूद है।
अब इस स्ट्रेटजी के कई डिसएडवांटेज हैं। इसको हम कहते हैं स्टैटिक लिंकिंग, क्योंकि लिंकिंग कब हो रही है? लिंकिंग हो रही है एट कंपाइल टाइम। जब आपका प्रोसेस, जब आपका प्रोग्राम जो है कंपाइल हुआ है तो जितने भी लाइब्रेरी फंक्शन हैं वो आपके प्रोग्राम के साथ लिंक हो गए और वो एग्जीक्यूटिबल का पार्ट बन गए। तो इसकी वजह से कई किस्म के आपको कह सकते हैं कि डिसएडवांटेजेस फेस करने पड़ते हैं। एक जो बड़ा डिसएडवांटेजेस जिसको विंडोज़ की डायनामिक लिंक लाइब्रेरीज दूर कर रही हैं, वो डिसएडवांटेज ये है कि जब आप उसके अंदर अपनी कोड के अंदर सारे के सारे फंक्शंस ऐड कर देते हैं तो ऑफ कोर्स वो सारे फंक्शंस जो हैं स्पेस लेंगे, वो डिस्क स्पेस भी लेंगे, वो फिज़िकल मेमोरी स्पेस भी लेंगे। तो आपकी जो रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट्स हैं वो इंक्रीज़ हो जाएंगी उस प्रोग्राम को रन करने के लिए। फिर अगर आ, कोई अपडेट आती है, जो भी लाइब्रेरी फंक्शन आपने यूज़ किए थे अपने प्रोग्राम के अंदर वो अब अपडेट हो जाते हैं, वो चेंज हो जाते हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपने प्रोग्राम को फिर से रिकम्पाइल करना पड़ेगा। अपडेशन करेंगे, वो लाइब्रेरीज ऐड करेंगे और उसको फिर से प्रोग्राम को रिकम्पाइल करेंगे, तभी वो अपडेशन जो है आपके प्रोग्राम का पार्ट बन सकती हैं। तो ये एक और डिसएडवांटेज है कि जब भी अपडेशन आएगी तो आपको प्रोग्राम को रिकम्पाइल करना पड़ता है। फिर एक ही फंक्शन, कोई एक लाइब्रेरी फंक्शन है, से put C H, put C H का एक फंक्शन है और उसको तकरीबन हर प्रोग्राम जो है कॉल कर रहा है। तो हर प्रोग्राम के पास पुट सी एच की अपनी अपनी एक कॉपी है। अगर अभी इस तरह दस प्रोग्राम चल रहे हैं तो दस के दस प्रोग्राम के पास एक फंक्शन की कॉपी, जबकि फंक्शन एक ही है। रादर देन कि एक फंक्शन हो और कोई ऐसा मैकेनिज्म हो कि सारे प्रोग्राम्स उस एक फंक्शन को कॉल कर सकें, उस फंक्शन की दस कॉपीज़ बन जाती हैं। तो इस तरह से मेमोरी रिक्वायरमेंट और ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है। और इस तरह से एक और भी जो डिसएडवांटेज होता है कि जो पोर्टेबिलिटी है वो रिड्यूस हो जाती है। अगर एक सर्टन इन्वायरमेंट के लिए एक प्रोग्राम जो है कंपाइल हुआ है तो वो उसी इन्वायरमेंट के लिए कंपाइल हुआ है, उसके जो इन्वायरमेंट वेरिएबल की सेटिंग्स थी वो डिफरेंट थी, उसके अकॉर्डिंगली जो ए पी आईज़ हैं उसको उसने ऑप्टिमाइज़ किया होगा। अब किसी और कंप्यूटर पे लेके जाते हैं तो वहाँ पे अगर इन्वायरमेंट सेटिंग डिफरेंट है तो वो प्रोग्राम जो है वो ऑप्टिमली वर्क नहीं करेगा। तो एक तरह से पोर्टेबिलिटी जो है वो इस केस के अंदर रिड्यूस हो रही है। अब हम देखते हैं कि ये जो प्रॉब्लम्स हैं हमारी, इनको डी एल एल्स कैसे सॉल्व कर रही हैं। पहली बात यह है कि डी एल एल्स के अंदर जो फंक्शंस होते हैं वो कंपाइल टाइम पे प्रोग्राम के साथ लिंक नहीं होते, उसके लिए जस्ट प्लेस होल्डर बन जाते हैं, फंक्शन लिंक नहीं होते।
फंक्शन लिंक लिंक होते हैं इम्प्लिसिटली या एक्सप्लिसिटली। अगर इम्प्लिसिटली हो रहे हैं तो वो एट लोड टाइम होंगे, यानी कि जब प्रोग्राम ने लोड होना है, आपकी एप्लीकेशन ने लोड होना है, या फिर वो होंगे एट रन टाइम अगर एक्सप्लिसिटली हो रहे हैं। रन टाइम पे ही आप जो भी आपको फंक्शन रिक्वायर्ड है उसके साथ लिंकेज होगी। अब इस तरह से क्या होगा, इस तरह से ये होगा कि जो आपके लाइब्रेरी फंक्शन हैं they need not be part of the executable code. वो एग्जीक्यूटेबल कोड का पार्ट नहीं होंगे। एग्जीक्यूटेबल कोड के अंदर सिर्फ आपकी जो कोड है उसकी बाइनरी होगी, लेकिन लाइब्रेरी फंक्शंस की बाइनरी नहीं होगी। वो कहीं और पड़ी हुई है और वो रन टाइम पे या लोड टाइम पे उसके साथ लिंक होंगे, तो आपकी एग्जी का साइज़ जो है वो छोटा हो जाएगा, एग्जीक्यूटेबल का साइज़ रिड्यूस हो जाएगा। फिर डी एल एल जो है उनको शेयर्ड तरीके से यूज़ किया जा सकता है, उनकी शेयरिंग हो सकती है। आप डी एल एल्स कोई एक ऐसी बना सकते हैं जिसको नंबर ऑफ़ प्रोसेसेस शेयर कर सकते हैं। अगर नंबर ऑफ़ प्रोसेसेस शेयर कर सकते हैं तो यहाँ पे कोड की रीयूजेबिलिटी भी हो रही है, यानी कि एक ही कोड है जिसको कई प्रोसेसेस शेयर कर रहे हैं, हर प्रोसेस के पास अपनी कॉपी होने की ज़रूरत नहीं है, तो आपकी जो मेमोरी की रिक्वायरमेंट है वो मज़ीद रिड्यूस हो जाती है। सिर्फ डी एल एल की एक ही कॉपी जो है वो आपको मेमोरी में इस वजह से प्लेस करने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर कोई नया वर्जन आता है, अपडेशन होती है, तो आपको जस्ट क्या करने की ज़रूरत है, आपको प्रोग्राम को रिकम्पाइल करने की ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि जो आपकी आपका फंक्शन है, लाइब्रेरी फंक्शन है, वो लाइब्रेरी फंक्शन जो है आपके प्रोग्राम के अंदर है ही नहीं। वो किसके अंदर है? वो डीएलएल के अंदर है। जस्ट आपने क्या करना है, डीएलएल को चेंज करना है। जो भी अपडेशन आई है उसकी जो नई डीएलएल है वो पुरानी डीएलएल से रिप्लेस कर दें, ऑटोमेटिकली अपडेशन होगी, आपको प्रोग्राम रिकम्पाइल करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। फिर इसमें कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जिनका ख्याल रखने की ज़रूरत है। एक पॉइंट जो ज़हन में रखने की ये ज़रूरत है कि जब आप किसी एक लाइब्रेरी फंक्शन को कॉल करते हैं तो आपकी डीएलएल का जो लाइब्रेरी फंक्शन है वो कॉलिंग प्रोसेस की स्पेस के अंदर रन हो रहा है, तो उसका स्कोप वही बन जाता है जो कॉलिंग प्रोसेस की मेमोरी स्पेस का स्कोप है। ये चीज़ एक ज़हन में रखने की ज़रूरत है। ये किसी किस्म के कॉन्फ्लिक्ट्स में भी प्रोड्यूस कर सकती है जिसके साथ हमें डील करना पड़ेगा। फिर इसी तरह डी एल एल्स जो हैं ये तकरीबन आप जो भी मॉडर्न ऑपरेटिंग सिस्टम देखें, यूनिक्स देखें या कोई और ऑपरेटिंग सिस्टम देखें, उसके में भी किसी फॉर्म के अंदर डी एल एल्स का इस्तेमाल ज़रूर हो रहा है। और DLLs जो है वो basically in case of Windows interface का काम कर रही है। Interface between the kernel and application. Kernel की जितनी भी APIs हैं वो DLLs के अंदर पड़ी हुई हैं और जो आपकी एप्लीकेशन है वो उन DLLs की APIs को कॉल करके कर्नल के फंक्शंस को यूज़ कर पा रही हैं। तो बेसिकली ये DLLs ही हैं जो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का इंटरफेस प्रोवाइड कर रही हैं। और फिर यहाँ पे हमें विंडोज़ के अंदर जो एडवांटेज है वो एक और ये भी है कि शेयरिंग आसान है, यानी कि एक ही कोड है वो DLL के अंदर पड़ी हुई है, उसको जितने मर्ज़ी चाहें प्रोसेस शेयर कर सकते हैं, कई कॉपीज़ जनरेट करने की आपको ज़रूरत नहीं है। और फिर वही पॉइंट है कि जी जब एक DLL का फंक्शन आप यूज़ कर रहे हैं तो वो आपके अपने प्रोसेस की स्पेस के अंदर रन हो रहा है। ये आपको पॉइंट ज़हन में रखना चाहिए जब भी आप DLLs का इस्तेमाल कर रहे हैं। और फिर इस वजह से DLLs के अंदर ये भी पोटेंशियल है कि वो आपके रिसोर्सेज, आपके उस प्रोसेस के रिसोर्सेज यूज़ करें और किसी किस्म का कॉन्फ्लिक्ट भी आ सकता है जिसका कि आपको ध्यान रखना चाहिए। तो DLLs को जब आप यूज़ करें तो हम कहते हैं, इस टर्म यूज़ करते हैं thread safe manner. Thread safe manner के अंदर यूज़ की जाती है, यानी कि एक जो थ्रेड जिसके अंदर वो DLL रन कर रही है वो थ्रेड जो है मोनोपोलाइज ना कर ले रिसोर्सेज को, थ्रेड सेफ मैनर के अंदर आप उसको रन कर सकते हैं। और DLL सिर्फ फंक्शंस ही नहीं एक्सपोर्ट करती है, DLL जो है वो वेरिएबल्स भी एक्सपोर्ट करती है।